हेलो एंड welcome दोस्तों, मैं हूं ved yadav. स्वागत है आपका आपके अपने चैनल Our technical family पर। तो दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं आपके घर में लगे हुए, आप में से ऑलमोस्ट जो है बहुत सारे लोग जो होंगे, आप सभी के घर में जो है इन्वर्टर लगा हुआ होगा। और इन्वर्टर की जो बैटरी है उसमें जो दो प्रकार के जो है लिक्विड डाले जाते हैं, तो दोनों प्रकार में से अगर आ, जब ज़रूरत दूसरे की हो और आपने दूसरे को डाल दिया तो आपकी बैटरी जो है ख़राब हो जाती है, चार्जिंग नहीं लेने लग जाती है। तो ऐसे में आप लोग को जो है सर्विसिंग कराना होता है या फिर सुधार कराना हो जाता है, तो आप बच सकते हैं उस उन परेशानियों से। तो, तो आज हम बात करने वाले हैं आपके बैटरी में जो है आ, क्या डालना चाहिए, किस टाइम पे क्या डालना चाहिए। हालांकि डाले दोनों लिक्विड जाते हैं, दोनों ही प्रकार के लिक्विड डाले जाते हैं, लेकिन किस टाइम पे किसको डालना चाहिए तो बैटरी का जो स्वास्थ्य है या फिर सेहत है वो सुरक्षित रहेगा। तो मैं आप लोगों को बता देना चाहता हूं दोस्तों, जैसे आपकी बैटरी यूज करते करते आपका जो गेज होता है बैटरी का, जिससे नापा जाता है एसिड को या फिर उसके अंदर जो लिक्विड होता है वो कम होते जाता है और लास्ट में कम होते होते एकदम कम हो जाता है। तो आपको जो है फिर से उसको रिफिल करना होता है उसको, या फिर उसके गेज तक, उसके निशान तक जो है लाना रहता है। तो ऐसे में आपको जो है यूज करना है डिस्टिल वाटर का, जो मार्केट में आपको आसानी से जो है उपलब्ध हो जाया करेगा। बीस रुपये लीटर या फिर पंद्रह रुपये लीटर ऐसे ही समथिंग कुछ आता है। उड़ान वगैरह की जो कंपनी है वो डिस्टिल वाटर देती है। और डिस्टिल वाटर देखिए बेसिकली होता क्या है, डिस्टिल वाटर जो है एक पानी ही है, लेकिन पानी के सारे पोषक तत्व उसमें से निकाल दिए जाते हैं, उसके बाद जो है उसको बैटरी यूज के लिए बनाया जाता है। तो आपके बैटरी में जैसे यूज करते करते लेवल चला गया है नीचे ये आपके एसिड का, तो उस पर आपको डिस्टिल वाटर डालना है, एसिड नहीं डालना है। एसिड डालने से क्या है कि आपकी बैटरी की ग्रेविटी जो है ख़राब हो जाएगी और बैटरी की ग्रेविटी ख़राब होने से जो है आपका बैटरी चार्जिंग नहीं लेने लगेगा, और लेगा भी तो बहुत हल्का सा थोड़ा सा चलेगा, उसके बाद बंद हो जाएगा। लो बैटरी का प्रॉब्लम आपको होगा। और <clears throat> जब आपकी बैटरी एकदम बिल्कुल से सूख जाती है एसिड से, बिल्कुल भी एसिड नहीं रहता है उसमें, एकदम खाली हो जाती है, आपको पलट के देखना है इधर उधर करके, बिल्कुल भी नहीं रहता है, तो उसको आप अगर आपके पास धूप है तो दो तीन दिन अच्छे चिलचिलाती धूप में उसको सुखाइए। उसको सुखाने के बाद आपको उसमें डिस्टिल वाटर नहीं डालना है, उसमें डालना है आपको एसिड, जो सल्फ्यूरिक एसिड के नाम से आता है बैटरी के लिए, वो आपको मार्केट में आसानी से जो है हार्डवेयर के दुकान पर अवेलेबल हो जाएगी। तो वो आपको डालना है, उसको पूरी तरह से रिफिल करना है, वो गेज जितना उसका निशान रहता है उसको आते तक। तो आपकी बैटरी में एक कंडीशन सुन लीजिए, आपकी बैटरी में बिल्कुल भी एसिड नहीं है तो उसको सुखा करके अच्छे से धूप में आप एसिड उसमें फील करना है। और अगर आपकी बैटरी में एसिड है या फिर पानी है बचा हुआ है, मतलब कम हो गया है, तो उसको अगर आपको रिफिल करना है तो आपको डिस्टिल वाटर डालने हैं। अगर आपने इन बातों को ध्यान नहीं दिया, अगर आपने डिस्टिल वाटर की जगह एसिड डाल दिया कम हुए पानी में, तो आपकी बैटरी का ग्रेविटी ख़राब हो जाएगा। आपको मैं फिर से बता देना चाहता हूँ। और बिल्कुल सूख चुकी बैटरी में आपको एसिड डालना है, क्योंकि एसिड नहीं डालेंगे तो चार्जिंग नहीं लेगा डिस्टिल वाटर बस से। पहले जो है एसिड डालना होगा, उसके बाद आपको चार्ज करना होगा। ठीक है दोस्तों, यही जानकारी आप लोगों को देना था। जानकारी पसंद आया तो एक लाइक they दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा अगर आप चैनल पर नए हैं तो। ठीक है दोस्तों, जय हिंद, ध्यान रखिएगा अपना और अपने परिवार का।